वेलकम तो एवनवसी वी यूटूब पर दोस्तों अगर आप एक यूटूब के रेटर आज वीडियो आपके लिए बहुत ज़ाद दमदार होने वाली है क्याइज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने वाटसप के कुछ फीचर जानने वाले है आज कैसे आप फीचर को यूज कर सकते हैं दोस्तों स्टेब बड़े बेहतरी तरीके साथ वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपनी कीपेड में फूटर लगा सकते या कोई वाल पर आप कैसे लगा सकते हैं कभी ऐसा हथ होतों कि आप कि फोन में कुछ पर्सनल चैट होते हैं सपोचकु आपनी गलर्फेंड या किसी फ्रेंड का आप या पसंद्व से अपने दोफ से अपने वेंबर किसी से पाने चाती हैं तो अगर आप एंज कैसे हाइड कर सकते हैं कि आप आप चैट का बेकप ले सकते हैं वीडियो के साथ में यानिकि वीडियो भी आप अपने चैट बेकप में कैसे लाइगे दोस्तों आज में पूरा टुटोरियल इस वीडियो में आपको समझाने वालों पट आप से एक ही रिक्रेश्ट दोस्तों अगर आपने पर हमारे चनल को हमारत desirable दोस्तों चलते हो लúp आपको मवाल की स्क्रेंट से आपका WhatsApp यहां पर ओपन हो जाएगा और आपको राइट सेड में 3 डॉट इस पर क्लिक करना है और यहां पर दोस्तों सबसे नीचे आपको option मिलेगा settings इस पर क्लिक करना है अब यहां पर दोस्तों account का option आपको मिलेगा दोस्तों इस पर आप यहां पर डार्क करना चाहते है तो डार्क पर क्लिक करना है और ओक्या आपको यहां पर कर देना है इस तरह के से आपके WhatsApp की जो थी मैं दोस्तों डार्क हो जाएगी जैसे कभी-कभी क्या होता है कि दोस्तों कि नाइट जब आप नाइट में वाट्सप को यूज करते लाइट से आपको प्रोब्लम हो दिया तो आप इसे डार्क यहां से कर सकते है या फिर आप लाइट भी से कर सकते हैं यहां पर देख सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगे आप वह वालपेपर आप अपनी चैट में यानिके सेट कर सकते हैं कि बाद दोस्तों आपको अगर आप अपने इंटर वाले बटन को जईनि कीपअड में जो इंटर का बटन होता है अगर आप उससे सेंड मेसिज बटन ब्राना चाहते हो जानी कि जब आप इंटर की जाएगे आप महां से send button य tease all the tools से बना सकते हो तो आपको इस यहाँ पर inable कर देने हैं जैसे आपने से enable कर दिया स्कार यूजश कैसे करेंस करें यूज़ मैं आपको दिखा देता हूं पहले उपको दिखा यहाँ आप का ओप मैंने करद करो सब्सक्राइब सब्सक्राइब है अब अब यहां पर यह option आपको मिलागा send का ठीक है जाने कि आपकी keypad में यहां पर इंटर का बटन आपको दिखाई दे रहा है जाने कि यह इंटर का बटन दिखा दे आप यह सेंड बटन हम कैसे से बना सकते हैं वह मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में अब आपको क्या करना है दोस्तों यहां पर आपको जाना है रिटन आपको जाना है और फिर से आपको उसी option पर चले जाना है उपर अब यहां पर दोस्तों इसे हम यहां पर इनेबल कर देते हैं हमने इसे इनेबल कर दिया है अब दो बार से मैं आपको वहीं लेकर करके जाता हूं मैसेज पर अब यहां पर हम मैसेज टाइप करेंगे मैंने हैं यहां पर लिख दिया है और अब नीचे देखेंगे आप यह कर सकते हैं अब आगे दोस्तों आपको option यहां पर मिल जाएगा मीडिया visibility दोस्तों अगर आप चाहते हैं अपने WhatsApp का photo और video आपकी गैलरी में और हो तो आप इसे इनेबल कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि मेरे keep chat achieved दोस्तों अगर आप अपनी chat को छिपाना चाते है तो आप इसे आप इनेबल कर देना कभी की बेस होता है कि आपके phone को कोई दूसरा वेक्ट यूज कर लेता है जिससे WhatsApp वो चेक कर लेता है जिससे आप अपनी chat को छिपा सकते हो तो इसे आप इनेबल कर सकते हो अब दूसरी नमबर पर यहाँ पर आपको मिलेगा app language दोस्तों अगर आपको English नहीं आती है तो आप Hindi में आपके select कर सकते है जो भी आपकी language है आप Malayalam जानते हो या आप Punjabi जानते हो या मराठी वास आप जानते हो गुजराती जानते हो और भी जानते हो जो भी language आप जानते हो आप अपनी language यहाँ से select कर सकते है अब नीचे आपको option मिलेगा chat backup इस पर किलिक करेंगे यहाँ पर दोस्तों आप अपनी WhatsApp का दोस्तों chat backup आप ले सकते है अब उसके नीचे थोड़ा आपको यहाँ पर option मिलेगा यह आपको पर द्यान से समझ लेना है यहाँ पर नीचे आपको मिलेगा include video दोस्तों अगर आप अपने backup में वीडियो भी चाते है कि मेरा जो वीडियो है वी मैं अपने backup में लूँ तो आप इसे यहाँ पर इनेवल कर देना और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर एक option मिलेगा आपको Google account दोस्तों यहाँ पर कभी कभी एस होते हैं आपको फ़ोन गुम हो जाता है यहाँ फ़ोन कुस भी हो जाता है तो इसमें क्या होता है कि अगर आपका data सारा यहाँ पर चला जाता है ओन कर देना है कि इसका benefit होगा दोस्तों कि जब हम WhatsApp से backup ले लेते हैं तो हमारा जो data होता है दोस्तों WhatsApp की account से भी delete हो जाता है WhatsApp ने बहुत अच्छा दोस्तों यह features निकाल है कि जब हम पूरा backup ले लेंगा तो WhatsApp के account से भी एची delete हो जाती है यह WhatsApp के पास भी नहीं बचेगा यह हमारे पास सारा data return आ जाएगा तो इसलिए आपको यहाँ पर ओन कर देना है अब उसके बाद दोस्तों नीचे आपको में लगा चैट हिस्ट्री इस पर किलिक करें यहाँ पर दोस्तों आपको export चैट अगर आप किसी को अपना पूरा चैट भेजना चाते है तो आप यहाँ पर चैट एक्सपोर्ट कर सकते हैं और अगर आप किसी से अपनी चैट को छिपाने चाते हैं जैसे कभी-कभी आपके family member आपके को यूज़ कर लेते हैं या दोस्त आपके वर्टसप को यूज़ करता है उसमें अपकी चैट पढ़ लेते हैं अप उन्हीं से नइचिए हुंं कर norm जाते हैं तो अर्युर्ल हो करेंगे यहां से दोस्तों डरेक्टली आपको पुरा चैट यहां से के लिए हो जाएगा। इस तरीके से आप अपने वर्ट्सप की सेटिंग कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको पस्त आयोगी वीडियो आपको कैसे लेगी दोस्तों कमेंट सेक्षिन में कमेंट करें जरूरू बताना अब चलता हूं दोस्तों अब मिलते हैं आपको नेक्स वीडियो में तब तक लिए टाटा बाई बाई